हेलो दिस इस डॉक्टर उपिंदर कॉर्प वेल्कम टो फीजियो लेक्टर एंकल एंड फूट बायो मेकैनिक्स ने अब हमारा जो नेक्स्ट आपिक है वो है सब्टैलर जॉइन इससे पहले हमने एंकल जॉइन के बारे में देखा एंड फिर प्रॉक्सिमल एंड इस्टल टी सब्टैलर जॉइन के बारे में भी देखा उन सबके वीडियो जो है वो आपको मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे एंकल एंड फूट बायो मेकैनिक्स में अगर अभी तक आपने वो वीडियो ना देखे हो तो जरूर देखे उसका जो लिंक है वो भी डिस्क्रि क्या है फिर उसके बार जो है एक टार्सल कैनल के बारे में देखेंगे तो अभी स्टाइंग करते हैं सबसे पर टाइप तो यह कंपोजिक जॉइंट है आर्टिकुलर सर्फेसिस इस थ्री आर्टिकुलेशन पांट बिट्वीं टैलस एंड कैलकेनियम यह जॉइंट जो है और क्येल के बीच में बनता है और इसकी तीन आर्टिकवुलर सर्फेसिस हैं एन्टेरियर यह जिए जैक्यूलीsters औज पॉस्टीर एलाटिकुलेशन तो सबसे पहले देख देखते हैं पॉस्टीरीर एलाटिकुलेशन अब पोस्टीरे आर्टिकुलेशन कैसे बनती है वीस between convex facet on the body of calcaneum, calcaneum का यह जो convex facet है वो और उसके साथ concave facet of under surface of talus, और talus का जो है concave facet मतलब इतना जो है वो posterior articulation है, जहां पर calcaneum convex होता है और talus का जो है concave facet होता है, anterior articulation जो है और medial articulation दोनों में क्या होता है, convex facet जो है वो talus पे होता है और concave facet जो है वो calcaneum पे, मतलब यह anterior और medial articulation है, तो joint जो है वो तीन पार्ट में डिवाइड है, anterior, medial and posterior, posterior articulation में क्या होता है कि calcaneum का facet convex होता है लेकिन टारस कॉंके होता है, anterior और medial में क्या होता है, कि यह जो टारस है वो convex होता है और calcaneum जो है वो concave facet होता है, between posterior articulation and medial and anterior articulation, there is a long bony tunnel formed by the sulcus, that is concave group, this funnel shaped tunnel known as tarcal canal, अब होता क्या है कि यह जो posterior जो है आर्टिकुलेशन और anterior और medial articulation है, इनके बीच में जो है जैसे कि यह पूरा posterior है और यहां से medial और anterior है तो बीच में concave canal बनती है पूरी, दोनों के बीच में anterior, medial और पीछे posterior है, बीच में canal बनती है, अगर यह पूरा जो जॉइंट है, वह canal इस तरह से पूरा cross करती है, funnel shape की होती है, वह canal, तो उस canal को बोलते हैं, tarsal canal runs obliqually across the foot, its large end lie just anterior to fibular maliolus and small end lie towards the tibial maliolus, it is known as substantaculum tally, it divides the joint into two parts, तो यह जो joint है वो दो parts में divide हो जाता है, जैसे कि एक इतना जो है posterior part, इतना anterior or medial part, बीच में से एक canal जाती है, अब यह जो जैसे कि पूरा यहां पे है, tellus और calcanium है, तो उनके बीच में से ऐसे पूरी canal जाती है, यह canal जो है obliqually होती है, इस side अगर tibia है, इस side fibula है, तो यह tibia के आगे, और fibula के आगे पूरी canal ऐसे open होती है, अगर यह blue color का पूरा canal है, और यह tibia, यह fibula, तो वहां पे यह open होती है, जो fibula side पे opening होती है, वो large होती है और tibial side पे small होती है, tibial malulus के आगे opening, fibular malulus के आगे opening, इस तरह से पूरा जो है, बीच में से वो canal जाती है, जिसे substansiculum tally बोलते हैं यह transverse canal, जैसे कि यह जो है telus calcanium के बीच में से पूरा इस तरह से जाएगी वो canal, एक side जो है tibia होगा, एक side fibular malulus होगा, अब posterior यह जो articulation होती है, इसका खुद का joint capsule होता है, इतना खुद का joint capsule होता है, लेकिन यह जो anterior और medial articulation है, इसका joint capsule और telus और navicular joint capsule पूरा एक ही होता है, तेलो navicular और anterior और medial articulation जो है telocalcanium joint की, इनका पूरा एक capsule होगा और posterior articulation का अलग capsule होगा, इसलिए joint जो है वो दो part में divide होता है, तो, posterior articulation has its own joint capsule, posterior articulation का खुद का joint capsule होता है, बट anterior और medial articulation लेकिन जो anterior और medial articulation है, शेयर capsule with, उनका capsule होता है telonavicular joint के साथ वो शेयर करते हैं पूरा, तो यह था basic subtelar joint के बारे में, अब हम उसके ligaments के बारे में देखेंगे और functions के बारे में, अब subtelar joint में जो posterior facet होता है, उसके 75% force जो है वो transmit होता है, तो posterior facet receives 75% of the force transmitted through the subtelar joint, बट pressure on posterior facet is same as that of medial and anterior facet because of larger contact area in the posterior facet, अब भले जो pressure जो है जो भी force transmit होता है subtelar joint पे उसमें से 75% posterior surface पे होता है, लेकिन जो pressure होता है medial anterior और posterior facet पे वो same रहता है, क्योंकि posterior facet जो है उसका contact area जो है उस जादा है, अब ankle joint की तरह subtelar joint भी है वो degeneration उसमें काफी कम होता है, अगर बहुत जादा damage हो मतलब कोई high stress हो like fracture हो जाए उसी time पे जो है subtelar joint में degenerative changes आते हैं, लाइक एंकल joint, subtelar joint really undergo degenerative changes unless damaged by high stress your fracture, अब सबसे पहले ligament, अब सब टेलो joint में ligament होते हैं, सबसे पहले calcanum fibular ligament, टेलो calcanium ligament, cervical ligament, इंट्रोशियस टेलो calcanium ligament, सबसे पहले जो है calcanium और fibula के बीच में, fibula और calcanium के बीच में calcanio fibular ligament, फिर lateral tello calcanium ligament, lateral side पे क्या होगा, tellus और calcanium के बीच में ligament होगा, फिर एक cervical ligament है, जो दोनों के ऐसे neck में होता है, और inट्रोशियस टेलो calcanium ligament, अब होता क्या है कि यहां पे पूरा draw करके बताती हो, जैसे कि calcanium और fibula, यह fibula है calcanium, तो एक यहां पे calcanio fibular ligament होगा, दूसरा जो है, tellus और calcanium के बीच में होगा, तो वह हुआ tello calcanium ligament जो lateral side पे होगा, फिर जैसे कि यह calcanium और tellus है, तो lateral side पे होगा tello calcanium, फिर cervical ligament यह होता है, जो दोनों के tellus और calcanium के neck के बीच में होता है, फोरे, यहां पे calcanio fibular ligament यहां तक पूरा आएगा, यह calcanium है, यह tellus है, तो पहला जो है calcanio fibular ligament, calcanium और fibula के बीच में दूसरा है lateral tello calcanium, tellus और calcanium के बीच में, third है cervical ligament जो दोनों के neck के बीच में, मतलब calcanium का neck और tellus का neck दोनों के बीच में होगा वो, तो यह इतने ligaments हैं, फिरफ इसी तरह से याद रखना है fibular calcanium, tello calcanium, cervical ligament, tello calcanium के बीच में introsious ligament, इतने ligament होते हैं, अब जो है इस पे motion, अब इन सारे ligaments में से सबसे strongest होता है cervical ligament, जो दोनों की neck को connect करता है, इसलिए इसका नाम भी cervical ligament है, tellus की neck और calcanium की neck को connect करता है, अब motions में सबसे पहले होता है supination, supination में क्या होता है कि movement जो है इस तरह से होगी, inversion, adduction and plantar flexion, अब non weight bearing में pronation motion, तो pronation में क्या होगा, dorsi flexion, adduction और eversion, तो यह दो moments होते हैं, supination में inversion, adduction and plantar flexion, of calcanium, और pronation में eversion, abduction and dorsi flexion of calcanium, सारी movement calcanium पे हो रही है, अब weight bearing में क्या होता है, जैसे कोई weight bearing में खड़ा है, तो अगर कोई person foot जो है supinated करता है, तो supinated foot अगर आप खुद करके देखो weight bearing position में, तो होगा क्या कि calcanium inversion होगा, जो tellus होगा वह बाहर की तरफ होगा, उसका abduction होगा, और tellus पे ही dorsi flexion होगा, tibia fibula compensate करने के लिए laterally rotate होगे, जैसे कि यह जो है supination हो रहा है, तो इस तरह से होगा, calcanium जो है उस पे inversion होगा, tellus जो है उस पे abduction होगा, और tellus पे जो है dorsi flexion होगा, लेकिन जो tibia fibula है, वह इसको compensate करने के लिए laterally rotate होगे, तो अब यह जो है supination, इसे supinated foot या cavus foot भी बोलते हैं, अब pronation में ultra calcanium का eversion होगा, tellus जो है वह अंदर की side reduction होगा, और plantar flexion होगा, और tibia fibular का media rotation, तो इस तरह से जो foot होता है उसे pronated, best planers या flat foot बोलते हैं, आप weight bearing में करके भी देख सकते हो तो जादा अच्छे से पता लगेगा, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो like and share जरूर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, thank you. सब्सक्ता लाएएथ को